अस्सलाम वालेकुम friends, welcome to my channel Shabnoor Ali. ये जो आप प्यारा सा खूबसूरत सा कलर देख रहे हैं ना, ये perivinkle vinka sadabahar है। इसको आप सभी लोग जानते हैं और जिन्होंने भी शुरुआत ना की हो गार्डनिंग की, वो इस प्लांट के साथ कर सकते हैं। Easy growing, easy caring plant होता है। मेरे पास देसी सदाबहार के काफ़ी सारे कलर्स हैं, हाइब्रिड भी हैं कुछ। तो मैं क्या कर रही हूँ, मैंने इसको कुछ महीनों पहले इस कंटेनर में, ये मैंने प्लांटर ख़ुद ही बनाया था, इसमें कटिंग से ही ग्रो किया था, लेकिन अब ये सिर्फ इस कंटेनर तक ही मौजूद है, तो मैं इसको सोच रही हूँ कि फैला लूँ, अपने टेरेस गार्डन तक ले जाऊँ। कल मैंने ये वाला सदाबहार का वाइट जिसमें रेड कलर का डॉट है, ये भी मुझे बहुत खूबसूरत लगता है, और इसमें पिंक है तो इसमें वाइट कलर का डॉट है। एक मैंने यहाँ पर कटिंग से ग्रो किया है, ये भी है वाइट कलर, सिर्फ वाइट है, इसमें लाइट येलो कलर का डॉट है। अब मैं यहाँ पर आई हूँ अपने ये टेरेस गार्डन पर, और इस छोटे से प्लांटर में जो सीड्स से ग्रो हो गए हैं, ये हैं नॉर्मल जो अक्सर करके ग्रो हो जाते हैं सीड्स, जहाँ भी बिखरेंगे वहाँ, तो वो वाले प्लांट्स हैं। ये पर्पल और इसमें डार्क पर्पल का डॉट है। तो ये कुछ सदाबहार हैं जो इतने आसान हैं, इसको कटिंग से ग्रो कीजिए या सीड से, और किसी भी मौसम में ग्रो कर लीजिए। सिर्फ ज़्यादा सर्दियों में फ्लावरिंग नहीं करता है, वरना पूरा टाइम ये आपके गार्डन में रहता भी है और फूल भी आते हैं। यहाँ पर भी मैंने कटिंग से कुछ ग्रो किए हुए हैं प्लेन वाइट। इसकी खूबसूरती देखने के बाद इनकार कोई नहीं करता है कि हम इसको नहीं ग्रो करेंगे। तो चलिए इस कटिंग से ग्रो कर लेते हैं। तो मैं जो कटिंग बालकनी से लेकर आई हूँ, इस एक छोटे से बॉटल कंटेनर में लगा देती हूँ। इसमें मैंने वाइट कटिंग लगा रखी है ऑलरेडी, जो अब लग भी चुकी है। यानी कि आप छोटे बड़े प्लांटर किसी में भी लगा दीजिए, आसानी से लग जाता है। ग्रो करने के लिए आप सिर्फ सैंड में भी लगा सकते हैं, सैंड, बालू, कंपोस्ट मिलाकर, मिट्टी मिलाकर भी इसको लगा सकते हैं। कैसी भी मिट्टी में इसको आप ग्रो कर लीजिए, बस ज़्यादा चिकनी नहीं हो। और जिस भी कंटेनर में आप ग्रो करें वहाँ पर होल बने हो उस कंटेनर में, और इतनी आप लीफ हटा दीजिए। मिट्टी में ये पड़ने के बाद गलने लगती हैं तो इसको आप हटा दीजिए। और अब आप उस प्लांटर में थोड़ा सा होल बनाइए और फिर इसको हम एक रूटिंग जेल यूज़ करते हैं जो आपके गार्डन में ही मौजूद है, वो है ये एलोवेरा। बहुत अच्छा रूटिंग जेल होता है, ये पौधे की कटिंग में फंगस नहीं लगने देता है। तो बस ये तो बिल्कुल पास ही में लगा हुआ है, तो इस तरह से कट कीजिए। नाइफ़ पर लगाएंगे तो नाइफ़ भी आपकी फंगस लेस हो जाएगी और सॉइल भी, और इसके बाद इस कटिंग पर लगा देंगे तो कटिंग भी। एलोवेरा के अलावा आप अगर यूज़ करना चाहते हैं तो हल्दी पाउडर या फिर दालचीनी पाउडर यूज़ कर सकते हैं।
तो फ्रेंड्स, इसको ज़्यादा आपको दबाने की ज़रूरत नहीं है, दो या तीन नॉट इसको मिट्टी के अंदर दबा दीजिए। और आज धूप भी ज़्यादा नहीं है, हो सकता है कि थोड़ी देर में बारिश भी हो जाए, तो टेम्परेचर ठीक ठीक है, बहुत गर्म नहीं है कि cutting जल जाएंगी। तो इसको हम यहीं पर ही टेरिस पर ही लगा रहने देंगे। इसके अलावा जब ज़्यादा गर्मी होती है तब आप cutting को लगाने के बाद शेड में रख सकते हैं, अभी कोई ज़रूरी नहीं है। देखिए बारिशें तो लगातार हो रही हैं, कभी भी हो जाती है, धूप और बारिश साथ में है, तो ऐसे वक्त में आपको मिट्टी गीली करने की भी ज़रूरत नहीं है, लेकिन लगाने के बाद थोड़ा सा पानी डाल देते हैं ताकि मिट्टी और जो हमने मिट्टी खोदी है और cutting लगाई है तो वो सेट हो जाए। इस प्लांट को ग्रो करने के तीन फ़ायदे हैं। एक तो ये मेडिसिनल प्लांट है, शुगर वगैरह की बीमारियों में इसकी पत्तियां और फूलों का यूज़ किया ही जाता है, स्किन हेयर सब में। इसके अलावा ये खूबसूरत फ्लावरिंग प्लांट है, परमानेंट प्लांट है, आप कभी भी इसको लगाइए, ग्रो कीजिए। तीसरा, ये एक ऐसा फ्लावरिंग प्लांट है जो कि आप टेरेस पर भी लगाइए या आप अपनी बालकनी पर भी लगाइए, दोनों जगह फूल खिलते हैं। अभी मैंने आपके साथ दिखाया भी है। तो फ्रेंड्स, वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो अच्छा लगा हो तो अच्छे अच्छे से कमेंट कीजिए। और जिन्होंने अभी तक एक छोटा सा गार्डन नहीं बनाया है वो इस पौधे के साथ अपने गार्डन की शुरुआत कर सकते हैं। फिर मिलते हैं अच्छे से वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।